हेलो फ्रेंड, स्वागत है हमारे YouTube channel Ayurvedic tips DMS में। दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं सिपजर कंपनी का arq shahtra के बारे में कि arq shahtra क्या होता है, इसके क्या बेनिफिट्स होते हैं, इसको कैसे यूज़ करना है और इसको कहाँ से परचेज़ करना है। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको संपूर्ण जानकारी दूंगा। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम जान लेते हैं जो सिपजर कंपनी का arq shahtra के अगर बेनिफिट्स की अगर बात की जाए तो वो नौजवान जिनको रक्त में किसी प्रकार के की अशुद्धता होती है, रक्त यानी कि शुद्ध नहीं होता है, तो ऐसी कंडीशंस में क्या होता है कि अगर आप सिपजर कंपनी का arq shahtra को आप इस्तेमाल करते हैं तो उसका काम होता है ब्लड को प्यूरिफाई करना होता है। वो नौजवान जिनको हमेशा खुजली की समस्या बनी रहती है, फोड़ा फुंसी लगा रहता है, एक्जिमा की समस्या होती है, तो ऐसे कंडीशंस में क्या होता है कि अगर आप सिपजर कंपनी का arq shahtra को आप इस्तेमाल करते हैं तो उसका काम होता है खुजली, फोड़ा फुंसी, एक्जिमा, इसी के साथ साथ में सोराइसिस जैसी समस्याओं के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। इसका काम होता है कि त्वचा में किसी भी प्रकार की अगर एलर्जी है तो उसको दूर करना होता है। वो नौजवान जिनको हमेशा बुखार की समस्या बनी रहती है, बॉडी में काफ़ी पेन रहता है, बुखार जो है निकलने का नाम नहीं लेता, तरह तरह के आप मेडिसिन लेते हैं, तरह तरह के उपाय करते हैं, लेकिन आपको बुखार से आपको निजात नहीं मिल पाती है, तो ऐसी कंडीशंस में भी क्या होता है कि अगर आप सिपजर कंपनी का arq shahtra को आप इस्तेमाल करते हैं तो ये बुखार के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। वो नौजवान जिनको गुर्दे की समस्या होती है या फिर मूत्राशय में किसी प्रकार का इन्फेक्शन होता है, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो जाता है, तो ऐसी कंडीशंस में भी क्या होता है कि अगर आप सिपजर कंपनी का arq shahtra को आप इस्तेमाल करते हैं तो ये यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। वो नौजवान जिनके जोड़ों में दर्द रहता है, आंतों में कीड़े हो जाते हैं या अस्थमा हो जाता है, ब्रोंकाइटिस हो जाता है या फिर मिर्गी वगैरह हो जाती है, वो नौजवान जिनको उच्च रक्तचाप की समस्या होती है, तो ऐसी कंडीशंस में भी क्या होता है कि अगर आप सिपजर कंपनी का arq shahtra को आप इस्तेमाल करते हैं तो इन सारी समस्याओं के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। वो नौजवान जिनकी इम्यूनिटी पावर काफ़ी वीक है, तो ऐसे में भी अगर आप इसको इस्तेमाल करते हैं तो इसका काम होता है इम्यूनिटी को बूस्ट करना होता है। वो नौजवान जिनको यौन अवस्था की समस्या होती है और काफ़ी लंबे समय से ये समस्या है, तो ऐसे में भी क्या होता है कि अगर आप सिपजर कंपनी का arq shahtra को आप इस्तेमाल करते हैं तो यौन इच्छा के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। दोस्तों ये जीएमपी और आयुष द्वारा सर्टिफाइड ये प्रोडक्ट होता है। जान लेते हैं इसकी डोजेस के बारे में। डोजेस की अगर बात की जाए तो 25 एम एल अर्क को 125 एम एल शरबत उन्नाब के साथ आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और बाकी की जानकारी के लिए मैं डिस्क्रिप्शन में एक नंबर दे दूंगा, उस नंबर से आप अधिक जानकारी ले सकते हैं और किस तरह से इसे परचेज करना है वो भी जानकारी ले सकते हैं। साइडों के नाम दे रखे हो, साइडों से भी आप इसे परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये मेरी वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।